लोकसभा चुनाव से पहले केजरीवाल का सबसे बड़ा मास्टर स्ट्रोक दिल्ली में कर दिया सबसे धांसू स्कीम को लॉन्च। जी हां, आपको बताया चले कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल इस समय लोकसभा चुनाव से पहले काफी ज्यादा सक्रिय नजर आ रहे। लगातार Arvind Kejriwal back to back रैलियां भी करते हुए नजर आ रहे। वहीं राजधानी दिल्ली में बैठकर केजरीवाल ने बड़ा तगड़ा ऐलान कर दिया है। केजरीवाल ने कहा, दिल्ली सरकार की सोलर पॉलिसी 2024 की सबसे बड़ी यूएसपी है। सभी रेसिडेंशियल का बिजली बिल अब जीरो आएगा, तो कमर्शियल और इंडस्ट्रियल सेक्टर का भी बिजली बिल होगा आधा। इसमें कमर्शियल और इंडस्ट्रियल वालों को भी एक रुपए प्रति यूनिट मिलेगा इंसेंटिव। सबसे पहले आपको केजरीवाल का ये पूरा भाषण सुनाते हैं, जिसमें अरविंद केजरीवाल बड़े मास्टर स्ट्रोक का ऐलान करते हुए नजर आ रहे।
2016 में हमने जो पॉलिसी लागू की थी, उस पॉलिसी के अंदर भी जनरेशन बेस्ड इंसेंटिव था, लेकिन उसमें कुछ कमियाँ थी। उन कमियों को अब दूर कर दिया गया है और इसको सरल कर दिया गया है। जैसे एक कमी थी कि उसमें कुछ मिनिमम जनरेशन रखा हुआ था कि इतना जनरेशन करोगे तभी आपको जनरेशन बेस्ड इंसेंटिव मिलेगा। अब वो कुछ नहीं रखा, एक यूनिट पैदा करोगे तब भी आपको जनरेशन बेस्ड इंसेंटिव मिलेगा। दूसरा उसमें था कि साल में दो बार जनरेशन बेस्ड इंसेंटिव जो है वो आपके अकाउंट में डाला जाता था, अब हर महीने आपके बैंक में अकाउंट में जनरेशन बेस्ड इंसेंटिव डाला जाएगा। दूसरा, इस स्कीम के तहत हम आपको कैपिटल सब्सिडी दे रहे हैं। पर किलोवाट दो हजार रुपये दिल्ली सरकार आपको रेजिडेंशियल कंज्यूमर्स के हिसाब से up to a maximum of ten thousand rupees capital subsidy देगी। केंद्र सरकार भी देती है, केंद्र सरकार के ओवर एंड अबाव दिल्ली सरकार की ये सब्सिडी होगी। फिर एक है नेट मीटरिंग। नेट मीटरिंग में होता है कि जितनी बिजली आप खपत करेंगे, जितनी बिजली आप डिस्कॉम से लेंगे और जितनी बिजली आप प्रोड्यूस करेंगे, उसको नेट नेट कर दिया जाएगा। तो जैसे मान लीजिए आपने 400 यूनिट बिजली कंज्यूम की और 200 यूनिट जनरेशन किया, तो 300 यूनिट बिजली का आपको डिस्कॉम को खर्चा, बिजली का बिल देना पड़ेगा। मान लीजिए आप जनरेट ज़्यादा करते हैं, कंज्यूम कम करते हैं, तो जो ज़्यादा जनरेट की वो कैरी फॉरवर्ड होता जाएगा, अगले महीने में एडजस्ट हो जाएगा, फिर अगले महीने 12 महीने तक इस तरह से आपका एडजस्टमेंट हो सकता है। और अगर आपने at the end of the year बिजली ज़्यादा प्रोड्यूस की पूरे साल के अंदर और कम कंज्यूम की, तो उसको आप डिस्कॉम के उससे आप रिफंड करा सकते हैं। इसका सबसे बड़ा फायदा ये केवल रेजिडेंशियल के नहीं, कॉमर्शियल और इंडस्ट्रियल यूजर्स जो हैं उनका बिजली का बिल आधा हो जाएगा। जो जो लोग इसके तहत आएँगे उनका बिजली का बिल आधा हो जाएगा, क्योंकि इसमें जनरेशन बेस्ड इंसेंटिव एक रुपए प्रति यूनिट कॉमर्शियल और इंडस्ट्रियल वालों को भी दी। तो रेजिडेंशियल का तो सबका जीरो बिजली का बिल हो जाएगा दिल्ली में, और कॉमर्शियल का और इंडस्ट्रियल का आज जितना बिजली का बिल है उसका आधा इसमें हो जाएगा, क्योंकि इसमें बाकी सारे बेनिफिट्स हैं और एक रुपया जनरेशन बेस्ड इंसेंटिव पाँच साल के लिए इनको दिया जा रहा है।